खबर पलवल से है जहां गुरासकर गाव में नाबालिक की हत्या का मामला सामने आया है घर में लटका मिला है 16 वर्षिय की शोरी का श्रफ छे लोगों पर मार पीट कर हत्या करने का आरोप है साथी वतादे की पुलिस ने मामला दर्श कर जांच शुरू करती है बड़ी खबर उसक्ति आपको बता रहे हैं पलवल के गुरासकर गाव में नाबालिक की हत्या का मामला सामने आया है 16 वर्षिय की शोरी का श्रफ घर में लटका मिला है शे लोगों पर मार पीट कर हत्या करने का आरोप लगाया जा रहे हैं अन्टैस के फिपैश से पताश चला हमारे पास हो लाया बती यह कर के चाचा जह गड़ा हो गए आगर पे आपके लिए बच्चे से जगड़ा कर आप तोई बात नहीं जगड़ा हो गया हम चल दिए हमारी लड़की पीछे से इतनी बुली तरीके से मारी है मूर्दिन ने, अंजुम ने, वरीशा ने, तौफिक ने, बीमा ने, उसकी खुद लड़की सन्ना ने, सब ने मिलजुल के मारी है, नाड पे पैर रखे, इतनी बुरे तरीके से गला गोटा है, गोट के उसको लटका दिया जी, जब आसपडोस वालों ने दर्वाजा खोला है, जब उसी लिटाया है, जब हम पोस्माटम के लिए चले, जब सरपंच नू बोला, गाउं में से मट्टी यहीं दफन होएगी, और ये बाहर नहीं जाएगी, ये बाहर नहीं जाएगी, जी, हमारी लड़की मुसलमानों ने मा जारी है, नाड भीचके, और इसको पंखे में लटका दिया, और इसका पिताजी दूसरे गाउं में मजदूरी करने जाता है, और फिर उनको पास फोन वगएरा किया, जब हो आए, जब पडोसियों ने इस लड़की को उतार, वो नू कह रहे हैं, मार देंगे, तुमको जि जब आए, तो देखिया कि वहाँ जाकर लड़की सुचाइड कर लिया था, फासी खाकर उसके नाज को वहाँ लिटा रख्या था, तो परिवार बाड़े उनको पूचा था ची करी, तो उन्होंनों बताया कि बैसे हैं, अशे हमारे लड़की को तो मार कि लटकाया है, और लड़की का नाम जो है, जैराकी है, लगो सोडा सतरा साल की करीब उमर है, बाकि जले पर जो निसान है, वो सुसाइड के हैं, वो हमीं के हैं, रसी लटकी कमरा में कुछ ऐसे देख्या है, तो अभी पोस्टमार्टम कराएंगे, इन्वेस्टिकेशन चलेगी, जैसी बात हो वैसे ही, आगे कारवाई चलती रहेगी इसमें, और जो उन्होंने कमप्लेंड करी है, कमप्लेंड के बेसिक पर है, हमने केस रेजिस्टर कर दिया है, केस रेजिस्टर में 4-5 आदमेंगे, नहोंने नाम दिये हैं, कि इनोंने लड़की के साथ हो है, यह मार का लगता ही है, सब्सक्राइब करें जा रही है तो स्मार्टम कराएंगे देखेंगे